नमस्कार, Gita Eats में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे
अलग अलग प्रकार के फ्रूट juice. आप मेरा वीडियो पूरा देखिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम बनाएंगे हरे अंगूर का juice. उसके लिए मैंने एक कप अंगूर ले लिया है। उसमें पाँच से छः पत्ते पुदीने के डाल देंगे, थोड़ा सा अदरक डाल देंगे, काला नमक थोड़ा सा डालेंगे और एक टेबलस्पून शक्कर डाल देंगे।
हाफ कप पानी डालेंगे। मिक्सी जार का ढक्कन बंद करके हम पीस लेंगे और छन्नी की मदद से छान लेंगे।
और एक ग्लास में दो क्यूब बर्फ़ की डालेंगे और चार से पाँच पत्ते पुदीने के डालेंगे। और हमने जो juice बनाया है वो हम डाल देंगे। juice हमारा बनके तैयार है। दूसरा juice हम बनाएंगे काली अंगूर का। तो उसके लिए मैंने एक कप अंगूर ले लिया है। थोड़ा सा अदरक डाल देंगे, चार से पाँच पत्ते पुदीने के डालेंगे, एक टेबलस्पून शक्कर डालेंगे। अंगूर जैसा हमारा मीठा खट्टा होगा उसी प्रकार से हम डालेंगे। थोड़ा सा काला नमक और हाफ कप पानी डाल देंगे।
जार का ढक्कन बंद करेंगे और मिक्सी में हम पीस लेंगे। ग्लास में दो आइस क्यूब डालेंगे, पुदीने के पत्ते डालेंगे। जो हमने juice निकाला है वो हम डाल देंगे ग्लास में। हमारा ये दूसरा वाला juice भी बनके तैयार है। अब हम बनाएंगे pineapple juice. ये मैंने मार्केट से ही छिलवा के लिया है। ये हम घर में अच्छी तरह से छील नहीं सकते हैं, इसलिए बाहर से छिलवा के लें। पाइनएप्पल का बीज का हिस्सा हमें juice में यूज नहीं करना है, इसलिए हम उसे निकाल देंगे। पाइनएप्पल का बीज का हिस्सा हमने निकाल दिया है। जो बाकी के पीसेस बचे हैं उसके हम बारीक बारीक टुकड़े काट लेंगे।
एक मिक्सी जार में हम पाइनएप्पल के टुकड़े को डाल देंगे।
अब इसमें हम चार से पाँच पुदीने के पत्ते डाल देंगे।
थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और तीन टेबलस्पून शक्कर डालेंगे। जैसे पाइनएप्पल हमारा मीठा खट्टा होगा उसी प्रकार से हम शक्कर ज़्यादा कम डालेंगे। थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे, हाफ कप पानी डाल देंगे। मिक्सी जार बंद करके हम इसको भी पीस लेंगे।
और ग्लास में दो आइस क्यूब डालेंगे, दो तीन पत्ते पुदीने के डाल देंगे और जो पाइनएप्पल का juice हमने बनाया है वो हम डाल देंगे। ये हमारा pineapple juice भी बनके तैयार है। तीनों juice बनके तैयार है। तीनों juice को हम सर्व करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। पहली बार वीडियो मेरा देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।